students now let's see how to perform complex filter in SPSS software अब हम इसका एक practical example करते हैं और जैसे कि हमने देखा था simple filter apply करते हुए हमने gender के variable को लिया था और उसकी basis पे select किया था अब हम gender की बजाए age और marital status की basis पे data को filter करते है आये देखते हैं data मेंगे select cases की option पे आपने क्लिक किया यहां से आपने if condition select की और if condition को पहले आपने यहां पर अपना जो relevant variable है वो यहां पे लेकिए आना age यह की आपने category one ले ली और इसके साथ आप add करेंगे एक option marital status और उसमें आपने इसको ले लिया zero continue करेंगे यहां पर ok करेंगे और यहां पर आप देखते हैं कि यह command execute हो गए तो आपके पास यह जो cross है यह आपके पास select नहीं हुए है आपके पास सिर्फ वो select हुए है जैसे कि यह variable one नहीं देखें तो यहां पर age one है और marital status zero है इसी तरह अगर आप नीचे देखें तो आपको नजर आएगा कि majority of the data जो है वो sort out हो गया है तो हम देखते हैं हमारे पास इसमें से कितना data set बचा है descriptive statistics में के frequency में जाएंगे और हम age की basis पे देख लेते हैं कि हमारे पास data set कितना है तो यह हमारे पास one seventy four का data setup बचा है जो कि यह में शीट में जो data है वो more than five hundred है तो यह तो आपने double या इसमें variable को use कर लिया select cases की command को use करते होए अब इस select cases की command में आप जब इसको perform करेंगे तो आप इसमें सिर्फ इसको demographic numbers पे नहीं only perform कर सकते बलके आप इसको जो आपके continuous variables है उन पे और index variables है उन पे भी आप execute कर सकते हैं कि मैं यहां से अगर marital status को हटा दूँ और मैं चाहता हूं कि मेरे पास जो है preventive behavior जो है वो variable यदि age one category और उसमें preventive behavior जो greater than और higher जिनका score है 20 सिर्फ वो लोग select हो तो हम इसको continue करेंगे और यहां पर आप हमारे पास सिर्फ वो ही data आएगा जो के up to 25 years होंगे और जिनका preventive behavior का score 20 है इससे बढ़ा होगा हम यहां पर हमें SPSS output में कुछ और भी options देता है कि हम इसका एक कलेदा से sheet बना ले जैसे हम यहां पर filter out unselected cases से इस command पर आ जाएंगे copy selected cases to a new dataset इसको हम कह देते हैं filtered data और ok करेंगे तो हमारे पास एक नया sheet SPSS में बन जाएगा यह मैं जब ok करूंगा तो यह आपके पास यहां पर एक नही SPSS sheet बन के आ जाएगी जहां पर आपको यह नदर आ रहा होगा उसकी command जो हमने उसका name रखा था वो लिखा होगा अभी यह सिरफ sort out होके हमारे पास data आ गया यह save नहीं है तो इसको पहला हमने काम क्या करना है इसको हमने अपने folder में save करना है तो अब हम देखते हैं कि यह हमारे पास data set कितना है तो हम descriptive frequencies में जाते हैं हम इसको preventive behavior की frequency देख लेते हैं हमारे पास कितनी है तो देखें यह हमारे पास अब total जो cases select हुए वो 162 है और इसमें जो preventive behavior का score है 20 and more than 20 है यानि जो 20 से कम cases में जिनका score था वो यहाँ पर select नहीं हुए तो इसको हम meaningfully इस command को use कर सकते हैं अपने data analysis में यह depend करता है researcher के SPSS knowledge पे और उसकी theoretical understanding पे कि उसने अपने variables को कैसे modify करना है और कैसे उसका utilize करना है उस variable को इसमें हम दुबारा master sheet में आते हैं यहां पर मैं आपको एक और चीज़ बताता चलू कि all cases select करने के बाद हम इसमें से random sample भी बना सकते हैं अपनी इस random sheet का तो हम उसको देखते हैं दुबारा से data में जाएंगे select cases में जाएंगे तो if की बजाए अगर मैं random sample select करना चाहरा हूँ तो यह मुझसे पूछेगा कि आप जो है अगर sample बनाना चाहरे हैं तो total percent का कितने percentage हो तो मैं कहता हूँ कि यह 25% of the total data हो तो इसको मैं continue करूँगा और इसको एक लाइदा से separate फाइल में चाहता हूँ मैं इसकी बन जाएं तो sample किया तो okay किये करेंगे तो यहां पर हमारे पास एक लाइदा से जो है वो बन के आ गई है फाइल हम इसको देखते हैं इसके descriptive देखते हैं कि अब इसका sample size क्या है इसका sample size क्या है 138 यह यह total वो जो main data था उसका 25% है अब यह इसने randomly 138 का sample बना दिया है तो sometime यह हम option use कर सकते हैं इसको आप save करने पहले सम्टाइम हम यह option use कर सकते हैं कि अगर हमने probability method के थूँ जो है अपना sample draw करना है तो आपके पास अगर total data है तो उसमें से आप इस select cases की option को use करते हैं वे भी जो है अपना sample draw कर सकते है तो यह हमने देख लिया इस module में के complex filter क्या होता है और इसको कैसे apply किया जाता है जत्त्त 最ो झाल जिए झाल